जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग एक शानदार दमदार पेनी स्टॉक जिसका नाम shyam century ferrous ltd है, इस कंपनी के ऊपर बात करेंगे। ये एक उभरता हुआ पेनी स्टॉक है जो आने वाले समय में एक मल्टी बैगर स्टॉक बनने जा रहा है। जी, बशर्ते आपको इसमें समय देना होगा, तब यह कंपनी आपको फ्यूचर में एक अच्छा खासा रिटर्न दे सकती है। इस वीडियो में हम लोग इस कंपनी का एक शानदार analysis करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि फ्यूचर में यह कंपनी कितना सस्टेनेबल है, यह कंपनी जो बिजनेस करती है उसका भारत में भविष्य क्या है, हमें कब तक इस कंपनी में ठहरना मुनासिब होगा। हर एक चीज़ का जवाब इस वीडियो में analysis के थ्रू आसान भाषा में ढूंढने का प्रयास करेंगे। तो बिना देरी के डायरेक्ट मुद्दे पर आते हैं और काम की बात शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि यह कंपनी काम क्या करती है। कंपनी का पूरा नाम है shyam century ferrous ltd. यह एक वेस्ट बंगाल कंपनी है और आयरन तथा स्टील कंपनी है, अर्थात फेरस एलोय का मैन्युफैक्चर करती है, जिससे वो सरिया और रॉड बनाए जाते हैं। साथ में कंपनी सीमेंट का भी काम करती है। काम समझ गए, अब आइए फंडामेंटल समझते हैं। सबसे पहले देखेंगे कंपनी का मार्केट कैप। मार्केट कैप है चार सौ पैंसठ करोड़ रुपए, अर्थात एक पेनी स्टॉक है, लेकिन पेनी स्टॉक में भी काफ़ी ऊपर की काफ़ी बड़ी कंपनी है पेनी स्टॉक में। शेयर प्राइस देखेंगे तो बीस रुपये पाँच पैसा शेयर प्राइस है और अप ट्रेंड में, अर्थात ऊपर की तरफ जा रहा है। हाई लगा चुका है इक्कीस रुपये आठ पैसा और जब यह ऊपर की तरफ जा रहा है तो उम्मीद है कि इस बार अब अगर मार्केट सही से चला तो अपने हाई को ब्रेक कर देगा। अब यहाँ समझिए, पिछले बार जब सबसे पहली बार लॉकडाउन लगा था उस समय इस कंपनी का शेयर प्राइस सिर्फ एक रुपये के आसपास हुआ करता था। पिछले साल मई जून मई जून में इस कंपनी का शेयर प्राइस पाँच रुपये के आसपास हुआ करता था। यहाँ आप जब दो हज़ार बीस से दो हज़ार इक्कीस देखते हैं तो एक साल में कंपनी का शेयर प्राइस एक रुपये से सिर्फ पाँच रुपया हुआ है। लेकिन दो हज़ार इक्कीस से अभी दो हज़ार बाईस आ गए तो देखिए पाँच रुपये से इस कंपनी का शेयर प्राइस बीस रुपया हो गया, मतलब साल भर में चार गुना कर दिया है पैसों के, साल भर से कम समय में ही। आप जब चार्ट में देखेंगे इस कंपनी का शेयर प्राइस ज़्यादातर अप एंड डाउन करते रहा है, लेकिन मैक्सिमम इस कंपनी का शेयर प्राइस अप ट्रेंड में ही रहा है। तो इससे ये उम्मीद है कि कंपनी का शेयर प्राइस आगे भी अप ट्रेंड में ही रहेगा, हल्का फुल्का इसमें गिरावट होते रहेगा, लेकिन उससे घबराना नहीं है। समझते हैं कंपनी का थोड़ा सा फंडामेंटल कैसा है। आप देखेंगे कंपनी का जो क्वार्टरली रिजल्ट अभी कुछ दिन पहले ही आया है, क्वार्टर थ्री का रिजल्ट, उसमें कंपनी का रेवेन्यू बावन करोड़ से बढ़कर छप्पन करोड़ हो गया है, अर्थात सिर्फ तीन माह में चार करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू बढ़ा है। और अगर पी ए टी अर्थात प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखेंगे, जिसको आ, मुनाफा कहते हैं, शुद्ध मुनाफा कहते हैं, क्योंकि टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनी के पास बचता है, तो यह बारह करोड़ से बढ़कर पंद्रह करोड़ हो गया है, अर्थात तीन माह में तीन करोड़ का कंपनी का शुद्ध मुनाफा हुआ है। तीन करोड़ देखिए पेनी स्टॉक के लिए बड़ी बात है। और अर्निंग पर शेयर देखेंगे तो पॉइंट पाँच छः से बढ़कर पॉइंट छः आठ पैसा हो गया है। और ओवरऑल देखें तो कंपनी का ये जो ग्राफ ऊपर की तरफ देख रहे हैं, क्वार्टरली रिजल्ट, मतलब हर क्वार्टर टू क्वार्टर इसमें इंप्रूव हो रहा है, मतलब कंपनी का बिजनेस ठीक ठाक चल रहा है, कंपनी आगे की तरफ रन कर रही है। अगर रिजर्व देखेंगे आप तो कंपनी के पास एक सौ सोलह करोड़ रुपए का रिजर्व है और यह अभी अप ट्रेंड में है, अर्थात कंपनी के पास जो रिजर्व है वो क्वार्टर टू क्वार्टर बढ़ते जा रहा है। और कंपनी का रिजर्व बढ़ना चाहिए, कंपनी के लिए अच्छा होता है, क्योंकि अगर कोई पेंडेमिक आ जाता है या बुरा सिचुएशन आ जाता है तो कंपनी के पास अगर अच्छा खासा रिजर्व रहता है तो कंपनी उसको मैनेज कर लेती है। और डेप्ट की बात करेंगे कर्जा का, तो कर्जा कुछ नहीं है, सिर्फ एक करोड़ रुपए का कर्जा इस कंपनी के ऊपर। चार सौ पैंसठ करोड़ जिस कंपनी का मार्केट कैप है और जिसके पास एक सौ सोलह करोड़ का कैश है, उसके लिए एक करोड़ रुपया क्या है, मान के चलिए डेप्ट फ्री है कंपनी। उम्मीद है कि जो क्वार्टर फोर का रिजल्ट आएगा उसमें ये डेप्ट भी नहीं रहेगा, एकदम जीरो हो जाएगा।
अब देखिए असेट्स की बात करते हैं, जो कंपनी के खुद की संपत्ति होती है वो 135 करोड़ रुपए की है, लेकिन दिक्कत यह है कि ये सालाना टू सालाना आप जब देखेंगे तो डाउन जा रहा है। होना ये चाहिए कंपनी के असेट्स साल दर साल बढ़ने चाहिए और जो लायबिलिटीज़ है, जो संपत्ति दूसरों की है, यह कंपनी को लौटाना है, तो आप देखेंगे सोलह पॉइंट सात तीन करोड़ का है। ये बड़ी बात नहीं है कि सोलह करोड़ का ही इसके पास लायबिलिटीज है, ये देखिए कि ये बढ़ते जा रहा है। होना ये चाहिए कि लायबिलिटीज़ कंपनी को धीरे धीरे कम करना चाहिए और जो इसके असेट्स उसको बढ़ाना चाहिए। बाकी जो क्वार्टरली रिजल्ट आ रहे हैं कंपनी को, उसको देखने से ऐसा लग रहा है कि कंपनी अपने आप को फंडामेंटली धीरे धीरे स्ट्रॉन्ग कर रही है। हो सकता है कि आने वाले कुछ दिनों में ये जो कंपनी के असेट्स हैं बढ़ने लगे और जो लायबिलिटीज है वो कम होने लगे। यहाँ समझिए कंपनी डिविडेंड नहीं देती है, क्योंकि एक पेनी स्टॉक है तो इससे डिविडेंड की हम लोग अपेक्षा भी नहीं कर सकते हैं। डेप्टर डेज तिरसठ डे है। देखिए डेप्टर डेज क्या होता है पहले ये समझिए। डेप्टर डेज अर्थात कंपनी जो रुपये खर्च करती है उसको कितना दिन में फिर कमा लेती है, तो ये जितना कम होता है उतना अच्छा होता है, लेकिन इसमें तिरसठ डेज है अर्थात दो माह से भी अधिक है, तो ये थोड़ा सा निगेटिव पॉइंट है, इसको कंपनी को और कम करके कम लाना चाहिए। आर ओ ई देखेंगे रिटर्न ऑन इक्विटी, अर्थात इस शेयर पर साल भर में कंपनी पाँच साल में देखेंगे इस कंपनी का आर ओ ई सिर्फ नौ परसेंट है, अर्थात आर ओ ई कुछ ज़्यादा नहीं है। A S M G S M unit से कंपनी बाहर है, यह कंपनी के लिए अच्छी बात है। प्रमोटर्स की होल्डिंग पचपन प्रतिशत है, यह भी ठीक है। और आर एस आई देखेंगे तो ये बासठ है, अर्थात अगर कोई नए लोग इसमें एंट्री लेना चाहते हैं तो उनके लिए अभी सही समय नहीं है। आर एस आई जब डाउन आएगा और पैंतीस चालीस के आसपास आएगा तब आप इस कंपनी में बेशक आप शेयर बाई करके अपनी जगह बना लीजिएगा। और अगर किसी व्यक्ति के पास इस कंपनी के शेयर हैं तो उनके लिए कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप बेशक लॉन्ग टर्म के लिए इसमें इन्वेस्टमेंट कीजिए। आने वाले समय में यह कंपनी आपको अच्छा खासा रिटर्न देगी। उम्मीद करता हूँ मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।